तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ samsung की जो calendar app होती है दोस्तों, उसके अंदर के एक नए अपडेट के बारे में और कमाल के नए फीचर के बारे में जो कि आफ्टर अपडेट वहां पर रिलीज किए गए। क्या ये नया अपडेट है, क्या क्या नए फीचर, सारी डिटेल आपको आगे मिलेगी। आगे बढ़ने से पहले चैनल को भी Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले और हो सके मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक भी फॉलो कर लें। चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बता रहा हूँ samsung calendar app के नए अपडेट के बारे में। तो उसके लिए सबसे पहले आपको जाना है यहाँ पर अपने मोबाइल के, अ, अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद आपको सबसे ऊपर ही मिल जाएगा samsung calendar app का नया अपडेट। ये नया update one U I six point one के लिए ही आया। अगर one U I six point one नहीं है तो हो सकता है ये अपडेट आपके पास नहीं आया हो। इसको रोल आउट किया गया है साउथ जून को। हर बार बोलता हूँ नए अपडेट में कि ये पहले प्रीमियम फोन में, बाद में सबको रोल आउट होता है। अब यहाँ पर आप देखेंगे क्या नए फीचर एड ऑन किए गए। यहाँ पर स्टिकर सिंक्रोनाइजेशन का सपोर्ट दे दिया गया है। अब आप स्टिकर को भी सिंक्रोनाइज कर सकते हैं शेयर कैलेंडर के through. Adding event support in cover calendar wizard, अब विजार्ड्स में भी आप वहां से भी इवेंट को एड ऑन कर पाएंगे। डाटा सेक्टर यूआई अपडेटेड, उसका जो डेट है ना, date sector UI, date sector का यूआई थोड़ा अपडेट कर दिया गया है। Samsung वॉलेट यूआई अपडेट कर दिया गया है। लूनियर डेट रिसेप्शन वहां पर अपडेट कर दी गई है और कुछ डिस्प्ले का, अ, विजार्ड्स को एड ऑन किया गया है। कोई स्पेशल फीचर ऐड नहीं किया गया, बस यूआई को अपडेट किया गया है और साथ में कैलेंडर विजार्ड का सपोर्ट दे दिया गया है। मतलब काफी अच्छा। पर samsung calendar रियल में बहुत अच्छा है, आप इसके अंदर बहुत कुछ कर सकते हैं, बहुत अच्छा सपोर्ट करता है और बहुत ही अच्छे से ये चलता है। तो फाइनली ये हो चुका है अपडेट। अपडेट करने के बाद मैंने कर लिया इसको ओपन। ओपन करने के बाद आप देखेंगे इसके जो डेट की फॉर्मेट है थोड़े बड़े-बड़े कर दिए गए, थोड़ा अच्छा सा कर दिया गया है और आपको समझने के लिए यहाँ पर अच्छा कर दिया। और क्लिक भी करके देखेंगे तो वहां पर उसका जो यूआई है थोड़ा यहाँ पर भी चेंज आउट किया गया। तो यहाँ पर जैसे अपडेट के बाद आप देखेंगे तो उसकी यूआई को यहाँ पर चेंजेस किया गया और आप थोड़ा सा देखेंगे, नोटिस करेंगे तो यूआई में कुछ बहुत सारे चेंजेस किए गए हैं। यहाँ पर जाएंगे थ्री डॉट्स पे, यहाँ पर आपको जाना है सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे देखेंगे तो आपको यहाँ पर कैलेंडर स्टाइल मिल जाएगा, जिसके अंदर बहुत सारे स्टाइल आपको मिल जाएंगे जिससे आप हाईलाइट कर सकते हैं और डिजाइन को ऐसे अलग-अलग कर सकते हैं। आप चाहे तो मल्टीपल कलर लगा सकते हैं, हाईलाइट, हाईलाइट शॉर्ट इवेंट्स कर सकते हैं, इवेंट्स को डार्क, डार्क भी करना चाहे डार्क कर सकते हैं, फॉन्ट को बढ़ाना चाहे कम ज्यादा वो भी यहाँ पर आप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आएंगे, आपको यहाँ पर लूनर कैलेंडर का सपोर्ट दे दिया गया है, जैसे कि लाइक मून कैलेंडर का, तो वो उसका भी आप यहाँ पर आप चेक कर पाएंगे। जैसे कि आप देखेंगे first day of week alternate calendar देखना हो तो आपको इतने सारे यहाँ पर कैलेंडर का सपोर्ट भी मिल जाता है। शो वीक नंबर देखना हो तो वीक नंबर आपको चाहिए तो वीक नंबर भी आपको दिख जाएगा। शो वेदर फोरकास्ट यहाँ पर आप एड ऑन कर सकते हैं। साथ में अलर्ट टाइप, अलर्ट मतलब अगर आपने अलार्म लगाते हैं तो अलर्ट कैसा आएगा उसके भी डिजाइन को यहाँ पर सेट आउट कर सकते हैं, किस फॉर्म में आए वो कर सकते हैं। यहाँ पर आपको मिल रहा है मैनेज कैलेंडर का ऑप्शन। मैनेज कैलेंडर का आप कौन से उसका चला रहे हैं वो यहाँ पर सेट आउट कर सकते हैं। Lock time zone, time zone वहां पर लॉक, लॉक कर दो ताकि कोई इसको चेंज ना कर सके। इससे भी आपको कैलेंडर की एक्यूरेसी बनी रहेगी और सही आपका वहां पर आपको डिटेल यहाँ पर शो करेगा। इसके अलावा यहाँ पर लैब के फीचर में जाएंगे तो हाइड, अ, इवेंट रिकमेंडेशन का आपको ऑप्शन दे दिया गया है।
और ऐड रिमाइंडर बटन आपको यहाँ पर ऐसा दे दिया कि आप यहाँ से प्लस कर देंगे तो यहाँ पर आपको प्लस का आइकन मिल जाएगा। यहाँ से आप ऐड रिमाइंडर और इवेंट को भी यहाँ पर ऐड ऑन कर पाएंगे। तो ये यहाँ पर आपको चेंजेस दिए गए हैं। इसके अलावा अगर आपको देखना है, आपको विजार्ड्स के ऑप्शन में भी अच्छे खासे चेंजेस कर दिए गए हैं। विजार्ड से ही यहाँ पर आप कैलेंडर को लगा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे कैलेंडर के ऑप्शन पे, तो आपको वहीं से विजार्ड्स में कैलेंडर इवेंट्स को लगाना या फिर इवेंट्स को मैनेज करने का ऑप्शन आपको दे दिया गया है। आपको जिसके भी अपकमिंग इवेंट्स देखना है या काउंटडाउन देखना है, आपको यहाँ पर लगा लो। आप वहीं से एड ऑन और प्लस माइनस सब यहाँ से ही आप कर पाएंगे। अब आपको ऑप्शन पे जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यहीं से आप यहाँ पर लगा पाएंगे। तो यही कुछ कैलेंडर के अपडेट थे और उसके नॉर्मल परफॉर्मेंस को इंप्रूव किया गया। ये नया अपडेट था samsung calendar की ऐप की तरफ से, तो कि ने बताया। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। ऐसे नए अपडेट्स के लिए चैनल को जरूर Subscribe कीजिएगा। Thank you so much. दोस्तों उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक जरूर करें और आपको लगता है कुछ कमी है मेरी वीडियो में तो डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर डायरेक्टली इंस्टाग्राम फेसबुक पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। सबसे जरूरी चीज, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज यार चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले और हो सके मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक पर भी फॉलो कर लेना। Thank you so much.